Hey Hello Everybody, My Name is Babur Khatri and you are watching my YouTube channel Consider subscribing because I am uploading daily videos So in this video I am going to be talking about latest reviews, latest news updates regarding smartphone and other technology So my first news is Xiaomi Redmi Note 6 Pro, so yes its price leaked and its color options leaked Which the Note 5 Pro in India came back in February So Note 6 Pro guys are going to be in Europe And its price in Europe will be 200 to 250 EUR If you convert it in Indian price, then it will be 16,500 to 20,600 EUR It will be in Europe 2 variants launch One will be 3GB RAM 32GB and the other will be 4GB RAM 64GB But in India, there will be a 6GB RAM variant in China So the next update is Moto G7 So Moto G7's live image leaked in Weibo This is a 3,200 mAh की और ये टर्बो चार्जिंग के साथ आएगा तो अगले अपडेट आ रही है गाइस रेलवे प्लाटफॉर्म को लेके तो रेलवे मिनिस्टर प्यूज गोयाल ने टूजडे की दिन ऐसा कन्फर्म किया है 6000 स्टेशनों उपर फ्री वाइफाई की सुवीदा अगले 6 माइने से लेकर 8 माइने के अंदर लगा दी जाएगी तो ये काफी अच्छी बात है हम इंडियन रेलवे प्लाटफॉर्म के लिए कि हर जगे हमको वाइफाई मिलेगा चाहे वो लॉग हॉल स्टेशन हो या फिर शॉर्ड हॉल स्टेशन हो आने वाले उसी माइनों के अंदर जीपीएस टेकनोलोजी भी रेलवे में लगा दी जाएगी जिसकी मदद से आप एक्जाक लोकेशन ट्रेन की पता कर सकते हो कि अभी ट्रेन कहां पर है और अभी ट्रेन कहां नहीं है और उन्होंने ऐसा भी कहा है कि 73 से लेके 74 परसें टक हमारी इंडियन रेलवे इस टाइम पर चल रही है दोस्तो अगली अपडेट आ रही है वाट्साप को लेके दोस्तो हम सभी को पता है वाट्साप काफी वेलनोन प्लैटफॉर्म है फेस्बुक का और ओवर 200 मंतली एक्टिव यूजर सिर्फ इंडिया से ही है और दिन पे दिन काफी सारी फेक न्यूज और काफी सारी डेंजरिस न्यूज भी फैल दी जा रही है वाट्साप के उपर उसको लेके ऑगस्ट 21 को वाट्साप के सीयो क्रिस दैनियल और हमारे इंडियन आईटी मिनिस्टर रवी शंकर प्रसाद जी ने मीटिंग की थी और उसके अंदर ऐसा सुझाव निकाला था डैट डी एफ एक कांपनी होगी उसके अंदर पूरी कंट्री से 10 कम्यूनिटी लीडर्स को अपाइंट किया जाएगा जिसको 40 ट्रेनिंग सेशन्स की ट्रेनिंग दी जाएगी कि कैसे उन लोग वाइलेंस और अ आके चलके एक ऐसी अपडेट वाटसएप में आईगी कि आप पोल के जरीए या फिर स्पैम माकिंग के जरीए फेक न्यूस का पता लगा सकते हो अगले अपडेट आ रही है डेल को लेके सो वेनिजडे को आईफर 2018 के अंदर डेल ने लाँच कर दिया है अपने 2-in-1 लैप टॉप्स जिसका नाम है इंस्पिरॉन क्रोम बुक और मॉनिटर्स सो स्टार्ट करते हैं इंस्पिरॉन 7000 से सो यह 2-in-1 लैप टॉप है और यह 3 वीजिन्स में आता है 13 इंच 15 इंच और जिसके अंदर आपको मिलेगा 8 जनरेशन इंटेल का प्रोसेसर और इसकी रैम आएगी 16 GB की और इसकी स्क्रीन होगी 4K UHD स्क्रीन और ग्राफिक कार्ट इसके अंदर होगा निवेडिया का जीफोर्स MX150 ग्राफिक्स अगली अपडेट आ रही है बोस को लेगे इसी साल 2019 में बोस ने अपने तीन स्पीकर लाँच कर दिये है जिसमें से एक होगा होम स्पीकर और दो होगे साउंड बार और उनके कुछ नाम है स्पीकर 500, साउंड बार 500 और 700 ये स्पीकर गाईज आएगे Amazon के Alexa Voice Control के साथ में और बताया ऐसे जा रहा है कि ये Apple और Sonas के स्पीकर को टकर दे सकते हैं और इसके अंदर एडिशनल फीचर है AirPlay 2 और ये सपोर्ट करेगा Apple के सभी डिवाइस के अंदर और ये मिलेगा आप लोगों को 2019 के एंड तक अगली अपडेट आ रही है Apple की तरफ से Apple 2019 के एंडिंग तक लांच करने वाला है तीन न्यू स्मार्टफोन जिनका न और ये वो 10S और 10S Plus होगे 10S Plus गाइस काफी बड़ा फोन होने वाला है Apple का 6.5 इंचिस के OLED पैनल के साथ में आएगा और 10S होगा 5.8 इंचिस के OLED पैनल के साथ में और जो iPhone 9 होगा 6.1 इंचिस के LCD पैनल के साथ में तो ये तीन फोन गाइस iPhone लांच करने वाला है तो अगले अ 3GB RAM वाला वीडियंट आता था 11,990 रुपे का अब वो आपको मिलेगा 10,990 रुपे में तो कमेंट सेक्षिन में बताना क्या आप ये फोन लेना चाहोगे या नहीं तो अगर आपको Bluetooth headphones पसंद है तो एक company है जिसका नाम है Sennheiser उन्होंने आज अपने एक new Bluetooth headphones लांच कर दिये इंडियन मार्किट के अंदर जिसकी price है 7,490 रुपे ये आपको available होगे company के online website के उपर description में मैं उसकी link दे दोगा और ये Bluetooth headphones की main highlight है headphones pad हो सकते हैं दो devices में simultaneously और इसके अंदर quick fast charging का support है via USB और इसकी design काफी अच्छी है और इसका जो weight है वो 14 grams है तो अगर आप fan of Bluetooth headphones के तो आप इन headphones को खरीच सकते हैं अगली update आ रही है Huawei की तरफ से so Huawei ने smartphone market के अंदर overtake कर दिया है Apple को ऐसा एक report में analyze किया था Gardner ने और उन्होंने ऐसा कहा है कि 2018 के अंदर Huawei ने sell किये 49 million shipments मतलब 49 million devices वह ही Apple ने ship किये 44 million units तो अभी number second के उपर आगया है Huawei और number one के उपर है Samsung जिनोंने बेचे 72 million units अपने smartphone की core या manufacturers के अंदर और अभी note 9 भी आगया है तो note 9 के साथ साथ अभी और भी number बढ़ रहे हैं so congratulations Huawei second number की position पे आने के लिए अगली बड़ी update आ रही है Vivo की तरफ से Vivo ने काफी सारे अपने variants की price को cut कर दिया इंडिया के अंदर और वो variants होगे Vivo V9, Vivo Y83 और Vivo X21 so Vivo V9 की market price होगी 18,990 रूपीज वह ही Vivo Y83 की price है 13,990 रूपीज और Vivo X21 की price अब हो गई है 31,990 रूपीज so अगर आपको इन तीन variants में से कोई भी phone खरीदना है description में उसकी link दे दूँगा आप वहाँ से जाकी इस phone को खरीज सकते हो और आगे चलके Vivo अपना एक बड़ा phone भी launch करने वाला है flagship phone I think वो होगा जिसका नाम होगा Vivo V11 Pro जैसे ही वो phone launch होगा उसके review भी मैं लेके आ जाऊँगा so guys यह थी मेरी daily updates यह थी मरा आज का वीडियो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो like कर देना और subscribe कर देना क्यूंकि मैं रोजाना daily दो वीडियो लेके आता हूँ सुबा 9 बजे vlogging वीडियो और रात में 9 बजे ऐसे ही technology related वीडियो तब तक के लिए देखते रहिए मेरे वीडियो थैंक्स अलोट फो वाचिंग बाबाई फोर नाव